mohan ne damini को राधा के लिए धक्के मार के कमरे से बाहर निकाला और दरवाजा उसके मुंह पे बंद कर दिया। अपकमिंग एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा damini आने वाली है mohan के पास और राधा की बुराइयां करना चालू कर देती है और कहती है कि तुम यहाँ राधा को ऑफिस जाने की परमिशन क्यों दे रहे हो, सब कुछ वो मुझसे एक एक करके छीनने की कोशिश कर रही है। यहाँ पे mohan कहता है मैंने उसे कोई परमिशन नहीं दिया, वो खुद मालकिन बन के बैठी हुई है, उसे जो करना वो आजकल वही करे, मेरी बात नहीं सुन रही। तभी damini कहती है राधा बहुत चालबाज और घटिया औरत है और उसे गाली भी देने जा रही होती। तभी mohan उसका मुंह बंद कर देता और कहता अगर राधा यहाँ पे होती ना तो तुम्हें अच्छे से जवाब देती, वैसे राधा बहुत अच्छी है, पता है राधा इसका फ़ायदा उठा सकती थी, कल रात में राधा के साथ कमरे में था, मुझे लगा मेरे और राधा के बीच में ऐसा कुछ हुआ है, लेकिन वहाँ पे राधा ने सच बताया, अगर चाहती वो झूठ भी बोल सकती थी, राधा ऐसी लड़की नहीं है। और उसे तभी रूम से धक्के मार के बाहर फेंकता है और दरवाज़ा बंद कर देता है। damini चिल्लाती रहती है लेकिन mohan बंद कर देता है। damini वहाँ से चली जाती है, अपनी माँ के पास वो सारी बातें बताती है और फ्लावर वास तोड़कर फेंक देती है। तभी राधा वहाँ पे पहुँचती है और बोलती है कि मैं ऑफिस जा रही हूँ और हम दोनों एक साथ ऑफिस चले जाएंगे, क्यों हमें ज़्यादा खर्च करना। और तभी कहती है आइंदा अगर आपने ऐसे फ्लावर वास तोड़ा ना तो देख लीजिएगा। और यहाँ पे damini को वो अच्छे से सुना देने वाली है।